आट जेडी सुप्रीमो लालू प्रिशाद यादव की तवियत गुरू बार की शाप अचानक से भी कर गई लालू यादव को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी जिसके बाद डॉक्टरों ने उनका देर रात तक चेकप किया कोरोना वाइडस एंटिजन टेस्ट में लालू यादव की रिपोर्ट नीगेटिव आई है आर्जेडी सुप्रीमों के शुप चिंतकों और डॉक्टरों के लिए राहत की खवर है लेकिं आटी पीसे आटेस्ट के लिए लालू यादव का सेंपल लिया गया है जिसकी रिपोर्ट आज आनी है लालू का चेकव करने के बाद डॉक्टरों ने बतायए कि उनमें निमोनिया के हलके लक्षन पाए गया है सीने का एकसरा कराये है जिसमें इंफैक्षन के संकेत मिल है साथ ही उनका ब्लड सेंपल भी लिया गया और आज सभी जाज रिपोर्ट आने के बाद ही डॉक्टर कुछ कह पाएंगे रिम्स के निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद के मुताबिक लालू प्रसाद के फेपरे में थोड़ी परिशानी हुई है रिम्स के निदेशक ने लालू यादब की तव्यद को फिलहाल इस्थिर बताया है आपको बता दे कि लालू की तव्यद खराब होनी की जानकारी जैसे ही नेता प्रति पक्ष तजस्वी आदब के पास पहुंची तो उन्होंने ततकाल जार्खन के स्वास्त मंत्री बन्ना ग लुकता खुद गुरुबार की देर शाम रिम्स पहुंच रहे थे फिलहाल अब सब की नजरे लालू यादब की रिपोर्ट पर ठीकी हुई है